है तो फ्रेंट वेल्कम टू मैं चैनल ट्रेवल स्विद वलेग में और आज के विलोग में मैं आपको दिकरने वाला हूं कमल मंदिर जो की निव दिली में है तो गाई आप बने रहे वीडियो गुषाद मैं आपको दिका रहा हूं कमल मंदिर इसको इंगलीज में लोटस टेंपल भी बोलते हैं तो चलते हैं वहाँ तो गाई मैं एंटर गेट पर आ चुका हूं और इसमें एंटर करते हैं और यहां सबसे पहले यहां गेट पर सिक्यूर्टी चेक होती हैं तो यहां आप लाइन में देख सकते हो और यहां से अब चलेंगे इसके अंदर कि अगाई मैं अंदर आ चुका हूं और आप देख सकते हैं इसके अंदर यह बीच रास्ता बना हुआ है कमल मंदिर तक जाने के लिए और इसके चारों और आप बगीचा देख सकते हो कितना बड़ा बगीचा है और इतनी हरियली और सजा उट आप देख सकते हो यहां कई सारे फूलों के फोदे हैं और गाईज आप यहां भीड देख सकते हो इतनी भीड है क्योंकि भारत का सबसे सुन्दर और बहुत बड़ा मंदिर है कमल के आकार का है जैसे कमल की पंकोडिया होते हैं उसी तरह कि इस मंदिर को बने गया है और चलके आप आगे तरह को आपने आप डऱ्ी जिए लेग्वार बने होते हैं आप भीड़ार आप यहां आपोड़ा है तो गाइज मैं आगए हूं कमल मंदिर के बहुत पास और अभी थोड़ी दूरी हो रहे हैं तो बने रही आप वीडियो को साथ मैं आपको दिखाता हूं इसके अंदर का व्यू और पास जाकर देखते हैं कि यह कैसे दिके देता हैं है और यहां से आप देख सकते हैं कमल को कदिगा देह रहा है और अभी एक तरफ यह रास्ठा जाने का है और दूसरी तरफ से आने का रास्ता है तो आप बने रहे वीडियो को साथ तो भाइस अभी यहां सीडियां से उपर जड़ते हैं और यहां पर आप देख से तो यह कमल मंदिर और इनके दोनों और पानी के बड़े-बड़े कुंड बने वे इसमें पानी भरावा है बिल्कु आप देख सकते हैं यह बहुत बड़ा मंदिर हैं दूर से बहुत छोटा दिक ही दिता है तो गाइज अभी मैं लाइन में हूँ और आप जाएंगे इसके अंदर और यहां अंदर कोई भी वीडियोग्रापी अलोग नहीं है तो हम बाहर आकर आपस बता हूंगा तो यहां के एक विशेस बात यह है कि यहां सभी धर्मों के लोग आखशकते हैं क्योंकि यहां पर कोई बगवान की मूरती नहीं है और इस प्रको एक माना जाता है और सभी लोगों की यह अस्ता यहां से जूड़ी है तो गाइज जब चलते हैं वापस और मैं आचुका हूं यहां के नीचे और यह चलता हूं अभी एक्जिकेट किया तो गाइस कमेंट के बिए बताओ कि यह आपको कैसा लगा और यहां एक विशेस्ता यह हैं कि यहां सभी धर्मों के लोग आते हैं और यहां बैट कर इसके अंदर बैट के इस पर कर ध्यान करते हैं क्योंकि यहां किसी भी वगान की मूर्ती नहीं है और नहीं कोई हर्मिक कर्म काट किया जाता है तो गाइज आपको यह कैसा लगा और कमेंट करके बताओ इसी तरह के वीडियो के लिए चैनल को सबस्क्रीब कीजिए और प्रेस बेल अब